Hello guys, this is Nishant and आज की टॉपिक Types Of Computer. जब हम COMPUTER की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में होम या ऑफिस में रखे COMPUTER ही आते हैं या फिर लैपटॉप तथा नोटबुक के बारे में सोचने लगते हैं। लेकिन COMPUTER यहाँ तक ही सीमित नहीं है। COMPUTER हमारे चारों तरफ है। इनको हम size, use and work capacity के बेस पे विभिन्न क्लास में रख सकते हैं। मेनली COMPUTER पांच प्रकार के होते हैं, लेकिन हम इन्हें चार भागों में बांटे हैं: base on application, base on purpose, base on size, base on modernity. अब हम यहाँ बात कर लेते हैं types of computer based on application. Analog computer. Analog computer एक ऐसी मशीन है जो डेटा का एक physical measurement, temperature, length, height, pressure etcetera को शो करता है। इसके डेटा रेगुलरली चेंज होते रहते हैं। इस COMPUTER की वर्क कैपेसिटी तेज होती है। इस COMPUTER की रिजल्ट हमें ग्राफ आदि के रूप में प्राप्त होते हैं। इनका use technical, science, education etcetera के फील्ड में किया जाता है। बट ये COMPUTER अपने डेटा को स्टोर नहीं कर सकते। Analog Computer का एग्जाम्पल थर्मामीटर है। Second is digital computer. यह COMPUTER Analog Computer से भिन्न होता है। यह COMPUTER जो डेटा को न्यूमेरिकल फॉर्म में प्रोसेस करता है उसे Digital Computer कहा जाता है। Digital Computer डाटा को न्यूमेरिकल फॉर्म में शो करने के लिए बाइनरी सिस्टम जीरो और वन का यूज करता है। यह COMPUTER मैथमेटिकल कैलकुलेशन करने में सक्षम होता है, जैसे कि एक कैलकुलेटर। यह Analog Computer से कुछ धीमे हैं, लेकिन रिजल्ट में अधिक शुद्ध होते हैं। Digital Computer डेटा को स्टोर भी कर सकते हैं। एक Digital Computer काउंट करता है, वहीं एक Analog Computer मेजर करता है। Third is hybrid computer. यह COMPUTER एनालॉग एंड डिजिटल दोनों की विशेषताओं को शामिल रखता है। यह इन दोनों से करेक्ट एंड फास्ट रिजल्ट देता है। इनका use hard calculation, equation and scientific calculation, security जैसे क्षेत्रों में किया जाता है। फॉर एग्जांपल, पेट्रोल पंप में लगे मशीन, स्पीडोमीटर, ये सब Hybrid Computer के बेस्ट एग्जांपल हैं। अब हम बात कर लेते हैं types of computer based on purpose. पहला है General Purpose Computer. आज जो COMPUTER हम यूज करते हैं वे सभी लगभग General Purpose Computer ही होते हैं। General Purpose Computer एक ऐसा COMPUTER होता है जो कई एक्टिविटी को कर सकने की क्षमता रखता है, जैसे office work, business management, home use आदि को आसानी से कर सकते हैं। डेस्कटॉप, नोटबुक, ये सभी General Purpose Computer हैं। Second, Special Purpose Computer. जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, इस प्रकार के COMPUTER किसी विशेष कार्य को करने के लिए विकसित किए जाते हैं, जैसे ट्रांसपोर्ट कंट्रोल करना, क्लाइमेट के बारे में जानकारी देना एक्सेट्रा। इस प्रकार के COMPUTER General Purpose Computer से अधिक तेज होते हैं, बट ये General Purpose Computer की तरह डिफरेंट डिफरेंट वर्क नहीं कर सकते। Third is types of computer based on size. पहला Micro Computer. Micro Computer तेज़ी से बढ़ता हुआ तथा अधिक रूप में यूज होने वाला COMPUTER है।
यह सभी तरह के कम्प्यूटर से सस्ता एवं हल्का होता है और साइज़ में भी छोटा होता है। Use of micro computer. Micro computer का हम use entertainment, education, home, office etcetera के लिए यूज कर सकते हैं। Example notebook, laptop, PDA, PC आदि Micro Computer के एग्जाम्पल हैं। Second is workstation. Normally एक ऐसा कम्प्यूटर जो किसी नेटवर्क से कनेक्ट होता है उसे ही Workstation कहते हैं। इनको बिजनेस एंड यूजर्स को ध्यान में रख करके विकसित किया जाता है। यह Micro Computer से अधिक तेज एवं पावरफुल होते हैं। Third, mini computer. Mini computer को मिड रेंज कम्प्यूटर भी कहा जाता है। इनका use small business and business purpose को ध्यान में रख करके बनाया जाता है। Mini computer को सिंगल यूजर के लिए विकसित नहीं किया जाता है। इनको एक कंपनी के द्वारा अपने एक विशेष सेक्टर में विशेष कार्य को करने के लिए यूज किया जाता है। Fourth is mainframe computer. एक mainframe computer micro, mini, workstation सभी कम्प्यूटर से अधिक फास्ट एंड हाई कैपेसिटी वाला कम्प्यूटर होता है। इसका use government purpose, large scale company द्वारा रिकॉर्ड को स्टोर करने के लिए किया जाता है। यह कम्प्यूटर साइज में बहुत बड़े होते हैं। Fifth is super computer. Super computer मानव द्वारा निर्मित अब तक का सबसे फास्ट एंड पावरफुल कम्प्यूटर है। यह साइज में बहुत बड़े एवं महंगे होते हैं। इनका यूज बड़े बड़े संगठनों द्वारा रिसर्च वर्क, मौसम की भविष्यवाणी, टेक्नोलॉजी आदि के कार्यों में होता है। मिड Supercomputer अभी तक का सबसे तेज कम्प्यूटर है जिसे अमेरिका ने बनाया है। भारत का अपना पहला Supercomputer परम एट थाउजेंड है जो 1991 सेंचुरी में बनाया गया था। इस कम्प्यूटर को भारत सरकार की एक संस्था सी डी एस सी ने विकसित किया था। परम कम्प्यूटर के बाद भारत में बहुत सारे Supercomputer बनाए जा चुके हैं, जिनमें प्रत्यूष एंड मिहिर सबसे fast and powerful super computer है। Types of computer based on modernity. First is smartphone. आजकल सेल फोन जिसे हम नॉर्मली मोबाइल फ़ोन कहते हैं, स्मार्टफोन भी कम्प्यूटर द्वारा होने वाले कई कार्यों को कर सकता है, जैसे internet browsing, games, documentation, calculation आदि। इसलिए इसे स्मार्टफोन कहा जाता है। Second is wearable. यह वे डिवाइस होते हैं जिन्हें हम वियर यानी पहन कर यूज करते हैं, जैसे smart watches, fitness tracker etcetera. Wearable computer के एग्जाम्पल हैं। थर्ड इज़ गेम कंसोल. यह एक विशेष प्रकार के कम्प्यूटर होता है जिसका यूज टीवी पर वीडियो गेम खेलने के लिए किया जाता है। Example Xbox, PlayStation etcetera. Fourth is TV. आजकल टीवी यानी टेलीविज़न को भी कम्प्यूटर के इस फील्ड में रख सकते हैं, क्योंकि टीवी अब स्मार्ट टीवी हो चुके हैं, जिनमें internet, online shopping, video game, game streaming आदि कार्य कर सकते हैं। अगर आप इस वीडियो में दी गई जानकारी को नोट्स में चाहते हैं तो नीचे दी गई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं।